नमस्कार दोस्तो! अपमी मनमोहग प्राकृतिक सुन्दरता, आध्यात्मिक महत्व और अध्वितिय सांस्कृतिक विरासत के कारण केदारनाथ धाम को सवर्ग माना जाता है. यहां साथ कारण बताए गए हैं कि क्यों इसे सवर्ग माना जाता है? आगे देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें गड़वाल हिमाले के बीच स्थित, केदारनाथ के विस्मयकारी परिद्रिश, बर्फ से धकी चोटिया और प्राचीन वातावर्ण एक सुरम्य स्वर्ब बनाते हैं भगवान शिफ्वो समर्पित प्राचीन केदारनाथ मंदिर 12 जोतिरलिंगों में से एक माना जाता है जो इसे हिंदों के लिए अत्यधिक पूजनिया और पवित्र तीर्थ स्थल बनाता है शांत वातावर्ण और शक्तिशाली देवता की उपस्थिती तीर्थयात्रियों और आगन्तुकों के बीच शांती और दिव्य संबंद की भावना को प्रेरित करती है केदारनात की यात्रा में सुन्दर मार्गों के माध्यम से एक कठोर यात्रा शामिल है जो अनुभव में रोमाज और भक्ति का तत्व जोडती है केदारनात का समर्द एतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व है जो पीडियों से चली आ रही प्राचीन परंपराओं और वीतरिवाजों को दर्शाता है एक पविक्रती थ्यात्रा चार धाम यात्रा का एक हिस्सा होने के नाते केदारनात हर साल लाखों भक्तों को आकरशित करता है जिससे इसकी स्वर्गिय स्थिती मजबूत होती है ऐसा माना जाता है कि केदानात की यात्रा करने और भगवान शिव का आशिरवाद लेने से आध्यात्मिक मोक्ष और जन्म और मृत्यू के चक्र से मुक्ती मिल सकती है